हाय एवरीवन, फिर से एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो पर आप लोग शॉर्टकट तरीके से वर्ग निकालना सीखेंगे। देखिए, कुछ ऐसे स्टूडेंट्स भी होते हैं जो कि वर्ग आपस में गुणा करके, जैसे यहाँ पर ग्यारह का ग्यारह गुणे ग्यारह करेंगे, ग्यारह गुणे ग्यारह कर ले और इसको आपस में गुणा करते हैं, ठीक है। इसको आपस में आप गुणा करेंगे और गुणा करते करते कहीं ना कहीं आपसे गलती हो जाती है और गलत हो जाता है और टाइम का भी बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट होता है। तो यदि आपके साथ में इस तरह का प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो यह वीडियो सिर्फ आपके लिए है। तो हम इसे इस वीडियो पर आपको शॉर्टकट तरीके से वर्ग निकालना सिखाएंगे। तो देखिए, जैसे यहाँ पर देख रहे हैं कि ग्यारह का वर्ग है, है ना, तो आप ग्यारह का वर्ग में देख रहे हैं एक अंक दो बार लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप इसके बराबर में लिख सकते हैं एक और दो, यानी एक दो, सिर्फ दो अंक तक ही लिखना है क्योंकि दो बार एक लिखा है, ठीक है। इसके बाद घटते क्रम में लिख दो बस, ठीक है। अब इसके बाद देखिए, चूंकि यहाँ पर लिखा है 101 का वर्ग लिखा है, तो चूंकि देखिए ग्यारह का वर्ग करने पर 121 आया है। अब 101 एक का वर्ग कैसे करेंगे, बस आपको 121 लिखना है, 121 लिख दिए। अब इन दोनों के बीच में देखिए एक जीरो, तो आपको दोनों के दोनों अंकों के बीच में, तीनों अंकों के बीच में जीरो लगा दिए, ठीक है। सेम उसी तरह से इसको भी करेंगे, क्योंकि यहाँ पर 1001 का वर्ग दे, दे रखा है, तो आपको यहाँ पर 121 लिख लेना है, ठीक है। अब इसके बाद देखिए कि दोनों अंकों के बीच में डबल जीरो है, तो आपको यहाँ पर डबल डबल जीरो लगा देना, यही आपका वर्ग है। आप लोग गुणा करके भी निकाल सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर भी चूँकि दस हज़ार एक का वर्ग है, तो आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा एक हज़ार एक सौ इक्कीस। अब इसके बाद दोनों अंकों के बीच में देख रहे हैं कि तीन तीन जीरो है, तो आपको तीन तीन जीरो लगा लेने हैं। देखिए तीन तीन जीरो लगा लिए, बस इसी तरह आप शॉर्टकट तरीके से कर सकते हैं। एक दूसरा अंक देखेंगे कि जिसके इकाई अंक में पाँच होता हो, ठीक है। तो आपको कैसे करना है, इसको आप एकाधिकेन पूर्वेण विधि द्वारा भी कर सकते हैं। देखिए चूंकि इसके इकाई अंक पंद्रह का वर्ग है और पंद्रह का वर्ग है, इसका पंद्रह का इकाई अंक पाँच है, तो पाँच को आपको पाँच का वर्ग करना पड़ेगा। तो चूंकि पाँचम पच्चीस हो जाएगा, पाँच का वर्ग कर दिए, और एक का एक अधिक अंक दो होता है, तो दो एक कम दो हो जाएगा। बात समझ गए। अब देखिए चूंकि यहाँ पर लिखा है पच्चीस का वर्ग, तो पच्चीस का एक अंक पाँच है, तो पाँच का वर्ग कर दो, ये हो जाएगा पचम पच्चीस, और दो का एक अधिक अंक, जैसे दो है तो दो ठीक है, अब एक अधिक अंक तीन होता है, इन दोनों को आपस में गुणा कर दो, ये हो जाएगा छः, चूंकि तीन दूनी छः। अब उसी तरह से पैंतीस का वर्ग कैसे निकालेंगे, देखिए पाँच का वर्ग है तो आपको पचम पच्चीस कर ही देना है। अब पाँच यहाँ पर देख रहे हैं तीन है, तो तीन का एक अधिक अंक चार होता है, तो तीन चौको बारह हो जाएगा। उसी तरह पैंतालीस का भी वर्ग निकाल सकते हैं, पैंतालीस का इकाई अंक पाँच है तो ये हो जाएगा पचम पच्चीस और चार का, चूँकि चार है तो चार कर लो, और चार का एक अधिक पाँच है, चार का एक अधिक अंक पाँच है तो पाँच चौको हो जाएगा बीस। ठीक है, इसी तरह से इसका भी निकाल सकते हैं, ये हो जाएगा पचम पच्चीस और पाँच का एक अधिक छः होता है तो छः पंचा तीस। यही आपका वर्ग है, बहुत ही आसान तरीके से हमने बताया है। एक अंक का और आप भी देख सकते हैं, जैसे यहाँ पास एक अंक लिख देते हैं आपके लिए है, तो देखिए जैसे मान लीजिए ग्यारह होता है, ठीक है, तो इसको कैसे निकालेंगे, देखिए ग्यारह में एक अंक दो बार है ना, तो आप एक दो और घटते क्रम में लिख दो, वर्ग निकल गया। अब मान लीजिए एक सौ ग्यारह है तो एक सौ ग्यारह कैसे निकालेंगे, क्योंकि देखिए एक तीन बार लिखा है ना, तो एक दो तीन, आपको तीन तक चलना है, इसके बाद पूरा घटते क्रम में लिख दो। ठीक है, उसी तरह से देखिए यहाँ पर एक, एक हज़ार एक सौ ग्यारह का मान लीजिए वर्ग है, तो आप एक दो तीन चार, देखिए चार तक लिख दिए, चार तक क्यों, क्योंकि यहाँ पर एक एक चार बार है, इसके बाद पूरा घटते क्रम में लिख लेते हैं, यही वर्ग है। इस तरह से शॉर्टकट तरीके से आप वर्ग निकाल सकते हैं। अदर अंकों का भी हमने वर्ग निकालना सिखाया है, आपको इस, उसका वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। Thank you.